10% आदिवासी, कहां गायब हो गए, कहां खो गए जो आदिवासी महिलाएं, उनके साथ बंगला देशी घुसपैठी है, शादी कर रहे हैं आप समझें हमारे यहां 100 आदिवासी मुख्या है, जो आदिवासी के नाम पर है हमारे लोगों को भगा रहे हैं, और हिंदूँ का गाओं का गाओं खाली हो रहा है सारे लोगों ने आकर हिंदूओं के उपर जुम किया, कि मुसल्मानों की अबादी दिन प्रती दिन बढ़ रही है और वहाँ भारत सरकार को अस्तरचेफ बरना चाहिए ने तो हिंदू काली हो जाएंगे एनासी लागू करिए ये धर्मांकरण और साधी के लिए पर्मिशन जरूरी है अनिशिकान दूबे जी तनिवाद अध्यक्ष बहुदे सर संविधान खत्रे में हम यहाँ हसने की बात करते हैं दलितों की बात करते हैं पिछणों की बात करते हैं आधिवासी को बचाने की बात करते हैं और सारे सरकारों की नीतियां चाहे केंदर सरकार हो चाहे राजी सरकार हो कहीं किसी की भी सरकार हो उसका एक मात्र लक्ष यही है कि समाज के अंतिम यक्ति तक पहुचना है मैं जिस राज्जी से आता हूँ अध्यक्ष महोदे संथालपुरणा एरिया से जब संथालपुरणा बिहार से अलग हुआ जारखन तो 2000 में आदिवासियों का population हमारे यहां संथालपुरणा में 36% था और आज आदिवासियों का population 26% 10% आदिवासी कहां गायब हो गए कहां खो गए इसके बारे में कभी भी यह सदन चिंता की बात नहीं करता है वो बोट बैंक की पॉलिटिक्स करता है और जो हमारे यहां सरकार है जारखन मुक्ति मोर्चा Congress वो इसके उपर जो है कोई भी action नहीं लिया जा रहा है आज क्या हो रहा है बंगला देश का घुसपैट हमारे यहां लगातार बढ़ रहा है जो आदिवासी महिलाएं उनके साथ बंगला देशी घुसपैट ही है शादी कर रहे है हिंदू और मुसल्मान का सबाल नहीं है हमारे यहां जो लोगसभा का चुनाव लड़ती है महिला आदिवासी कोटे से लड़ती है उनके पती मुसल्मान है जिला परशत की जो अध्यक्षा है उनके पती मुसल्मान है मुखिया जो आदिवासी होते हैं और ये टोटल जो है आप समझें हमारे यहां 100 आदिवासी मुखिया है जो आदिवासी के नाम पर है और उसके पती जो है सभी के सभी मुसल्मान है हमारे यहां भी विधान सभा का चुना हुआ अध्यक्ष मोदे एक सो ताइस परसेंट तक यहां सभी लोग चुनाव लड़कर आये हैं प्रतेक पात साल में 15 से 17 परसेंट पॉपलेशन बढ़ता है या वोटर बढ़ता है हमारे यहां एक सो ताइस परसेंट जै मैं जिस लोग सभा से आया उसकी एक विदानसवा मधुपूर में लगवग लगवग 266 बुथों पर 117 परसेंट मुसलमानों की आवादी बढ़ गई और पूरे आप समझेए कि टोटल जो है जारखंड में कमस्कम 25 विदानसवा ऐसी है जहां 123 परसेंट 110 परसेंट आवादी बढ़ी है ये एक बड़ा चिंता का विसे है दूसरा सर हमारे यहां अभी पाकुर जिले में तारा नगर इलामी और डंगा पाड़ा में दंगा हो गया कि बंगाल से ममता बिरजी की जो पुलिस है और वहां के लोग मालदा और मुर्सिदाबाद से आकर हमारे लोगों को भगा रहे हैं और हिंदूओं का गाउं का गाउं खाली हो रहा है ये बड़ा ही सिरियस में से और मैं और रेकॉर्ड का रहा हूं यदि मेरी एक बात गलत है तो मैं इस्तिफा देने को तैयार हूं सारे बंगाल से मुर्सिदाबाद और मालदा से सारे लोगों ने आकर हिंदूओं के उपर चूप किया और जारकंड की पुलिस कोई काम नहीं कर पा रही है मेरा आपके माधियम से स्पीकर महोदे आग रहा है कि पूरा मालदा मुर कि अबादी दिन परती दिन बढ़ रही है और वहां भारत सरकार को अस्तिफ करना चाहिए और इसके पहले यदी कुछ नहीं होता है तो सबसे पहले हाउस की एक कमीटी बेजिये और पूरे सभी उसके क्रिलम कॉंग्रेस के मैक्सिमा में पूर रखिये कि वो कमीटी जाए और दूसरा जो ये जो ये लाग कमिशन की रिपोर्ट है 235 में 2010 की उसको लागू करिये कि धर्मांकरण और साधी के लिए पर्मिशन जरूरी है आपने मुझे मौका दिया इनी सब्दों के साथ जैन जैवारत